नमस्कार की समभाईयों आज के इस वीडियो में आप सभी का दिल से स्वागत है दोस्तों अगर आपके फसल के अंदर कोई जिवान उजन्य रोग यानि की बैक्ट्रेल डिसीज आ गया है जैसे की उधारंग की तोर पर बैक्ट्रेल ब्लाइट जैसा कोई रोग आ गया है बै इतनी भी बैक्ट्रेल डिसीज के उपर काम करने वाली दवय आए उनके उपर आपकी पूरी की जानकरी होना बहुत ज़रूरी है आप बैक्ट्रेल डिसीज को कंट्रोल करते वर्क तो यहीं बैक्ट्रेल डिसीज को अच्छे से कंट्रोल करने के लिए आपका इंडोफिल क प्रेक्टरी नाशक के कंटेंट से लेकर उसकी किमोतों डोस्तक जानकरी देने वाले तो चले शुरूरात करते तो किसाम बाईयों इंडोफिल कंपनी का आता है आपका बैक्टरी नाशक जिसके अंदर आता है टू ब्रोमो टू नाइट्रो प्रोपेन वन थ्री डायोल 95 प्र पर अगर आपको कुछ दावई चाहिए यही कंटेंट वाला तो आप मल्टिपलेक्स कंपनी का बैक्टरी नाशक का इस्तेमाल कर सकते हो तो किसाम बाईयों अभी हम जान लेते कि नाशक की मोड आप आक्षिन के बारे में तो बैक्तिरी नाशक की मोड आप एक्शन सima बेड़्ाइट स्पेक्ट्रम वाला एक बैट्रेड साइड मतलड इक साथ कही रोगों की उपर काम करने की हक्षमता रखता है वह बैक्ट्रिया साइड यानि की आपको पता है बैक्ट्रिया नाशक का इस्तमाल करते हो तो उसके छिड़काओं के बाद आपको आपके फसल में क्लोरोफिल बरता हुआ दिखाई देगा क्योंकि इसमें फाइटो टॉनिक इफिक्ट आपको पता है संदूरुस्ति भी दिखाई देती है रोगों को या फिर किटकों को कांट्रोल करने के साथ तो यह आप यह आपको बहुत ही अच्छी तरीकी से पाइदा आपको पहुच जाता है और इसी के साथ साथ इसमें इम्मूनीटी बूस्टेर का भी एक प्रक्रिया होता है अगर आप इसका छिटकाव करते हो तो इम्मूनीटी बूस्टेर रहने की रोगों के प्रती जो लड़ने की जो शमता होती उसको इम्मूनीटी पाउर कहा जाता है और इसी इम्मूनीटी पाउर को बढ़ाने में भी आपका यह बैक्टरी नाशक काम भी अच्छी तरह के से करता है तो किसा मायो बैक्टरी नाशक आपके जिन जिन रोगों के उपर काम करता है उनकी इमेजेस आप अभी स्क्रिंग के उपर देख सकते हो यह बैक्टरेल ब्लाइट के उपर बहुती अच्छी तरह के से काम करता है बैक्टरेल ब्लाइट में काले रंग के दब्बे तो हो लेकिन वह आकर में बहुत ही चोटे-चोटे आकर का पिन के जैसे तिकली के जैसे आपको चोटे-चोटे बिंदू दिखाई देंगे इसे आप बैक्टरियल ब्लाइट का कई सकते आप बैक्टरियल ब्लाइट और लेट ब्लाइट में फर्क नहीं करना जानते होंगे कुछ कि ने ब्लाइट में बड़ा बड़ा का धबबा दिखता है जो कि विल बॉटे히 बैक्टरिय ब्लाइट के कारण होता है तो बेट्रियल ब्लाइट में काले-काले सावस्ता में आप बेज जिचक बैक्टरी नाशक का इस्टमाल कर सकते हो रही बात कॉंबिनेशन की तो कॉंबिनेशन करते वक्त आपको कुछ ज्यादा जिचक नहीं महसुस नहीं होगी आप अगर फीजिकल टेस्ट करके देखते हो अगर मिसरन दूद की तरह नहीं फटता ह सब्सक्राइब की ज्यादा का इपका नई सब्सक्राइब करता है और करते हो दोनों के उपर काम करता है तो इसी तरह से हरेक पंजिसाइड वेक्टरियसाइड ने होता है तो आपको यह ध्यान में रखना है कि आपके फसल के अंदर कुछ बैक्टरी नाशक हो गया या फिर वेजिटेटिव ग्रोथ होती है तब आप बैक्टरी नाशक का भी इस्तमाल ने करते हो तो ब्लू कॉपर स्टेप्टो जैसे आपको स्प्रे निकाल लेने चाहिए अगर आ 80 फिसदी तक आपको यह अची तरकी से रिजल्ट दिखा देता है और अगर अटक होने के बाद इस्तमाल करते हो तो सतर फिसदी तक ही आपको यह रिजल्ट दिखा देता है तो किसाम ब्लू के अंदर आपको बैक्टरी नाशक की समस्या आती है जिवानुजने रोग आते उन सभी पसलों में आप बैक्टरी नाशक का बेजीचक इस्तमाल कर सकते हो चाहिए वो सब्जीवर गिये हो या फिर आपकी बागवानी वाली पसलों आप सभी पसलों में बेजीचक इसका इस्तमाल कर सकते हो तो किसाम भाई हो इसके डोस के बारे में और ड्रेंचिंग करना करने के लिए और मेरी सब से जब recommend नहीं किया तो इसका इस्टमाल आप ड्रेंचिंग के लिए जब तक कमपनी ने बोलती तब तक आपको नहीं करने चाहिए और आज कंबिनेशन के बारे में तो आज तो आपको आगे जाकर जिवानुजन्य रोग यानी कि बारे में बात करने वाले तो भी होते हैं आपके फंगल के अंदर आपको लगता है कि वाइड मेरे पसल के अंदर कुछ भी यह उसके लगता है आपके बीपो represents की तरह भी काम करता है तो वेडिट आनोसार आपके एरिया की आनूसार आपको तई करना है कि कौन सा वाला बैक्टरिया साइड प्रियोंटी के तोर पर लेना चाहिए और जब आपको कोई न कोई कोई पर आपको दिखता है कि बैक्टरियल डीसीज का मेरे फसल के उपर अटेक हो गया है तब आपको अच्छे वाले यानि कि वेल्डमाइस हीन हो ग आते हो तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ पर जाके भी चेक आउट कर सकते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में जय जावान जय किसान